नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
विधानसभा में सोमवार को विशेष सत्र विश्वास प्रस्ताव लाएंगे सीएम हेमंत। Jharkhand में जारी सियासी घटनाचक्र के बीच हेमंत सोरेन सरकार विधानसभा में विश्वास प्रस्ताव लाएगी। हेमंत सोरेन सरकार ने 5 सितंबर को विधानसभा की विशेष सत्र बैठक बुलाई है। Jharkhand के मुख्यमंत्री के विधायक के रूप में बने रहने को लेकर जारी भ्रम के बीच हेमंत सोरेन सोमवार को विधानसभा के विशेष सत्र के दौरान विश्वास मत प्राप्त करने के लिए प्रस्ताव रखेंगे। विधानसभा सचिवालय द्वारा विधायकों को भेजे गए पत्र के अनुसार मुख्यमंत्री ने बहुमत साबित करने के लिए विश्वास मत प्रस्ताव लाने की इच्छा जाहिर की है। बता दें, Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार के पास उनचास विधायकों का समर्थन है। इसके बावजूद विधानसभा के विशेष सत्र में सरकार विश्वास मत पेश करने वाली है। ऐसे में सवाल उठता है कि सरकार ऐसा क्यों कर रही है। वहीं दूसरी तरफ आरक्षण बढ़ाने पर हेमंत सोरेन प्रत्येक दिन विपक्षी दलों को सियासी मत दे रहे हैं। dumka पहुंचे बाबूलाल मरांडी ने की एनआईए जांच की मांग। dumka में हाल के दिनों में लड़कियों के साथ हुई दरिंदगी और हत्या की घटना के बाद Jharkhand के पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी ने हेमंत सोरेन सरकार पर निशाना साधा है। पीड़िता के गांव पहुंचकर मरांडी ने परिजनों से मुलाकात की। पत्रकारों से बातचीत में मरांडी ने dumka पुलिस के कार्यशैली पर गंभीर सवाल उठाए। मरांडी ने कहा है कि इस सरकार और पुलिस से निष्पक्ष जांच की उम्मीद नहीं कर सकते। dumka में हाल में हुए रेप और हत्या की घटनाओं की जांच एनआईए से कराने की मांग करता हूं। मरांडी ने कहा है कि सीमावर्ती क्षेत्र में बांग्लादेशी घुसपैठियों इस तरह के अपराध कर रहे हैं। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि आदिवासियों के साथ अत्याचार के मामले और अपराधियों को बचाने के मामलों में dumka के एसडीपीओ नूर मुस्तफ़ा अंसारी की भूमिका संदिग्ध रही है। नवरात्रि से पहले डीए बढ़ोतरी का ऐलान। केंद्रीय कर्मचारियों को सितंबर के आखिरी हफ्ते यानी नवरात्रि के समय खुशखबरी मिल सकती है। लंबे वक्त से केंद्रीय कर्मचारी अपने सैलरी बढ़ने का इंतजार कर रहे हैं। उनके लिए यह एक बेहद ही बड़ी खुशखबरी है। सूत्रों का कहना है कि केंद्रीय कर्मचारियों के महंगाई भत्ते बढ़ाने की जल्द केंद्र सरकार जल्द ही घोषणा कर सकती है। सूत्रों का कहना है कि कर्मचारियों को यह खुशखबरी सितंबर के आखिरी हफ्ते यानी नवरात्रि के दौरान मिल सकती है। धनबाद के सरकारी स्कूल में बच्चों को नहीं मिली नई पोशाक। धनबाद जिले के सरकारी स्कूलों में नए सत्र की पढ़ाई शुरू हो गई है, लेकिन अभी तक विद्यार्थियों को नई पोशाक नहीं मिल पाई है। ऐसे में बच्चे पुरानी पोशाक में ही स्कूल आ रहे हैं। पोशाक के लिए पचास हजार बच्चों की पोर्टल पर एंट्री भी की गई। राशि डीबीटी होने का इंतजार किया जा रहा है। वहीं दूसरी ओर पोशाक के लिए प्रक्रिया की गई है, लेकिन अभी तक नहीं मिली है। पोशाक के सैंपल की जांच भी हो चुकी है। बच्चों का पोशाक तैयार कर इसे बांटना बाकी है। बता दें, जिले में कक्षा एक से आठवीं तक के बच्चों को पोशाक देनी है। एक हज़ार तेरह स्कूल हैं जहां कक्षा एक से पाँच व एक से आठवीं तक की पढ़ाई होती है। इसमें एक लाख अठहत्तर हज़ार नौ सौ छब्बीस बच्चे हैं। इन सभी को पोशाक देनी है।
अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सर बिरजू शाह का जमशेदपुर में निधन। जमशेदपुर शहर के दिग्गज बॉक्सर मुक्केबाज बिरजू शाह का रविवार की सुबह निधन हो गया। वह 50 वर्ष के थे। वह अपने पीछे पत्नी, एक बेटा और एक बेटी को छोड़कर चले गए। बता दें, परिजनों के अनुसार उन्हें बीपी, शुगर व लीवर संबंधित बीमारी थी। रात में वह भोजन कर सोए थे। सुबह घर वालों ने जब उन्हें उठाया तो वह नहीं जगे। इसके बाद परिवार के सदस्य उनको टीएमएच लेकर पहुँचे, जहाँ डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। उनका अंतिम संस्कार साकची स्थित स्वर्ण रेखा घाट पर किया गया। बिरजू शाह की मौत पर Jharkhand बॉक्सिंग संघ के अध्यक्ष उत्तम सिंह, सचिव आनंद बिहारी, डॉक्टर दिनेश उपाध्याय, कोषाध्यक्ष आर के वर्मा, विपुल कोच ए लकड़ा, अजीत सिंह, अरुण मिश्रा, तरुण मिश्रा ने गहरा शोक व्यक्त किया है। Jharkhand में 5 सितंबर तक बारिश। राज्य में मौसम लगातार करवट बदल रहा है। यही वजह है कि लगातार बारिश हो रही है। राज्य के तमाम डैम भर चुके हैं, इनके गेट खोले भी जा रहे हैं। अभी बारिश का पूर्वानुमान लगाया गया है। मौसम केंद्र के अनुसार 4 और 5 सितंबर को राजधानी सहित कई इलाकों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। कहीं-कहीं भारी बारिश भी हो सकती है। राजधानी व आसपास के इलाकों में पिछले कई दिनों से झमाझम बारिश हो रही है। बारिश से शहर में जगह-जगह नालियों का पानी सड़क पर बहने लगा है। वहीं कई फ्लैट के बेसमेंट में भी पानी घुस गया है। सोमवार को यूपीए विधायक पहुँचेंगे विधानसभा। सोमवार का दिन Jharkhand के सियासी हलचल के मद्देनजर खास होगा। इसी दिन सरकार ने विधानसभा में विश्वास मत पेश करने की तिथि तय की है। राजनीति विशेषज्ञों के साथ साथ राज्य की जनता की निगाहें भी सोमवार पर टिकी है कि सरकार का भविष्य क्या होगा। सूचना है कि राज्यपाल रमेश बैस भी सोमवार के दिन ही दिल्ली से रांची लौटेंगे। संभावना जताई जा रही है कि वह सोमवार के दिन ही मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सदस्यता को लेकर अपने फैसले से केंद्रीय चुनाव आयोग को अवगत करा सकते हैं। हालाँकि राजभवन की ओर से इस मामले में कुछ स्पष्ट नहीं कहा गया है। Jharkhand के 26 स्कूलों को स्वच्छता पुरस्कार। राज्य स्तरीय स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार के लिए 26 स्कूलों का चयन किया गया है। इन स्कूलों को 5 सितंबर को पुरस्कृत किया जाएगा। इसको लेकर Jharkhand शिक्षा परियोजना की ओर से जिलों को पत्र भेज दिया गया है। जानकारी के अनुसार पुरस्कार वितरण समारोह का आयोजन एमडीआई भवन धुरवा में दिन 11 बजे से होगा। सबसे अधिक तीन विद्यालयों का चयन पश्चिमी सिंहभूम जिला से हुआ है। वहीं धनबाद, dumka, गोड्डा, गिरिडीह, पूर्वी सिंहभूम, सिमडेगा, धनबाद व लातेहार जिला से दो दो विद्यालयों का चयन किया गया है। राज्य के सत्रह जिलों से स्कूलों का चयन पुरस्कार देने के लिए किया गया है।
करम पर्व पर थिरके मंत्री जगरनाथ महतो। भादो शुरू होते ही आदिवासी मूलवासी समुदाय करम महोत्सव की तैयारियों में जुट जाता है। बता दें, करम पर्व की खुशी शनिवार को रांची वीमेंस कॉलेज और चुटिया में बिखर पड़ी। सभी ने पारंपरिक गीत नृत्य की प्रस्तुति दी। छात्राओं ने नृत्य में झारखंडी संस्कृति की झलक दिखी। नृत्य से सबको मंत्रमुग्ध कर दिया। रांची वीमेंस कॉलेज में प्रकृति पर करम की धूम रही। छात्राओं के नृत्य में झारखंडी संस्कृति की झलक दिखी। छात्राओं ने खड़िया नृत्य की प्रस्तुति दी। नागपुरी, खोरठा और मुंडारी नृत्य से सबको मंत्रमुग्ध कर दिया। करम पर्व संध्या कार्यक्रम के मुख्य अतिथि शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो भी खुद को नहीं रोक सके और मांदर की थाप थिरक उठे। Jharkhand के दिव्यांग विद्यार्थियों को मिलेगी नेशनल स्कॉलरशिप। राज्य सरकार दिव्यांग विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति देगी। भारत सरकार के सहयोग से दिव्यांग छात्र छात्राओं को नेशनल स्कॉलरशिप दी जाएगी। महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग ने इससे संबंधित सूचना जारी कर दी है। भारत सरकार के दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग द्वारा प्रदत्त छात्रवृत्ति वर्ष 2022-23 के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है। दिव्यांग विद्यार्थियों को प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक के अलावा टॉप क्लास स्कॉलरशिप भी दी जाएगी। प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए 30 सितंबर तक आवेदन किया जा सकता है। वहीं पोस्ट मैट्रिक दिव्यांग छात्र छात्रा 31 अक्टूबर तक आवेदन कर सकते हैं। शिव चर्चा के संस्थापक श्री हरिंद्रानंद जी का निधन। करोड़ों परिवार तक शिव गुरु की महिमा पहुँचाने वाले और शिव शिष्य परिवार के जनक स्वामी हरिंद्रानंद जी अब नहीं रहे। रविवार के अहले सुबह तीन बजे उनका निधन हुआ। बीते कुछ दिनों से वे हृदय रोग से पीड़ित थे। दिल का दौरा पड़ने के बाद उन्हें रांची के एचईसी स्थित पारस अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया था। बेहतर इलाज के लिए उन्हें पल्स अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां उन्होंने अंतिम सांस ली। बता दें, स्वामी हरिंद्रानंद जी बिहार प्रशासनिक सेवा के अधिकारी भी रहे हैं। बचपन से अध्यात्म की ओर रुचि होने की वजह से उन्होंने अवकाश ग्रहण के बाद से पूरी तरह से धर्म अध्यात्म को समर्पित हो गए थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.